Next question, question says what is the effective capacitance between point X and Y. और इस तरह का अपना, uh, कॉम्बिनेशन बना हुआ है कि ये आपका पॉइंट X है, uh, और ये पॉइंट आपका Y है। हमें इनके बीच में इफेक्टिव कैपेसिटेंस बताना है। अपने कैपेसिटर लगे हुए हैं सिक्स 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 और बीच में ट्वेंटी है। नाउ इसको अगर थोड़ा सा गौर से देखेंगे तो ये, अ, आपका, अ, स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से बन सकता है कि ये आपका कॉम्बिनेशन कुछ इस प्रकार बन जाएगा। ऑनलाइन छः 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 और बीस, ये आपका X, ये आपका Y। नाउ, आ, ये हमें जाना पहचाना दिख रहा है, ये व्हीटस्टोन, अ, ब्रिज या गेहूं पत्थर का पिल जैसे इसको हम बोलते हैं। सो ये आपका व्हीटस्टोन ब्रिज कॉम्बिनेशन है, यानी कि इस बीस का, अ, बीस, अ, माइक्रोफैरेड का कोई रोल नहीं रहेगा। तो दो छः और छः आपके सीरीज़ में आ गए, ये दो और छः, अ, ये छः और छः आपके सीरीज़ में आ गए। तो छः और छः सीरीज़, अ, के होने का मतलब ये है कि यहाँ पे आपका आ गया तीन माइक्रोफैरेड और यहाँ पे आ गया आपके तीन माइक्रोफैरेड, ये आपका पॉइंट X, ये आपका Y, और तीन और तीन पैरेलल, अ, इसका मतलब हो गया आपका सी इक्वलेंट जो आ गया वो हो गया six microfarad. So, uh, six microfarad. So based on this हम कह सकते हैं कि option number D six microfarad would be the right answer.